Now we are talking about chapter number 4। हम तीन चैप्टर कर चुके हैं, तीन चैप्टर में हमें लगभग जितने भी हमारे स्टूडेंट रिस्पॉन्स दे रहे हैं उनमें कोई प्रॉब्लम नहीं हो रही। Now we are going to the earliest cities. Earliest cities की जब हम बात करेंगे तो हम फिर से टाइमलाइन पे आते हैं जो हमें हमेशा अच्छे से समझने में प्रयास करती है। ये हम 2020 में हैं, we are in 2020। Here is the birth of Christ. अब यहाँ पे जब बर्थ ऑफ क्राइस्ट होता है, इसके बाद आप यहाँ समझिए, यहाँ हमने 2 मिलियन ईयर्स अगो हमने पैलेोलिथिक एज पढ़ दिया था, फिर हमने 12,000 ईयर तक ये पैलेोलिथिक एज चला, फिर टेन थाउजेंड, 12,000 से 10,000 तक आपका चलता है मीसोलिथिक। मीसोलिथिक के बाद नियोलिथिक चलेगा और नियोलिथिक के बाद यहाँ आप देखने वाले हैं 2700 बीसी, या फिर ये पूरा एरिया आप मान लीजिए 4700 ईयर्स अगो। यहां आपके सिटीज और टाउन्स आने लगे। This is called IVC. Indus valley civilization के बारे में आज हम इस चैप्टर में पर्टिकुलरली डिस्कस करेंगे। अब हम ये समझते हैं कि हमें कैसे पता चलता है इसके बारे में। तो इसके पीछे एक बहुत ही अजीब सी कहें या फिर एक बहुत ही अच्छी कहें कहानी है। कहानी कुछ ऐसी है कि ब्रिटिशर्स, आपको पता है, वो रेलवे, रेलवे लाइंस ले कर रहे थे, रेलवे लाइन पटरियां बिछा रहे थे ताकि अंदर जो भी दूर दराज के गांव हैं वहां से भी वहां तक वो अपना फिनिश्ड जो इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन के बाद जो गुड्स बना रहे हैं वो अंदर गांव तक वो पहुंचा पाए। साथ में वो पोर्ट्स जो है वहां से अपना सामान ले आने में उनको आसानी हो, ले जाने में आसानी हो। एक वक्त क्या होता है, ये कहानी है आपके आसपास उसी पाकिस्तान के नॉर्थ वेस्टर्न प्रोविंस के आसपास की। वहां पे रेलवे लाइन बिछाई जा रही थी, कंस्ट्रक्शन चल रहा था रेलवे लाइन की, और वहां के जो मजदूर है वो छोटे ईंटों के टुकड़े ला रहे थे, बड़े बढ़िया क्वालिटी के बहुत सारे ईंट लेके आ रहे थे। तो उनसे पूछा गया कि आखिर आप ये इतनी सारी वेल कंस्ट्रक्टेड वेल बिल्ड ईंट कहां से लेके आ रहे हैं? उन्होंने बोला कि दूर जाके एक बिल्डिंग है वो टूटी पड़ी है, हम वहां से उसकी ईंटें उठा के ला रहे हैं। तो उनको तब तक नहीं पता था कि बिल्डिंग क्या है, कैसा है, कुछ है, नहीं पता था। एक समय आता है कि ब्रिटिश एक्सकेवेशन वहां पे चालू होता है और लगभग 1920 के आसपास, 1920 के आसपास आपको पता चलता है कि ये जो आप ईंटें आपके कंस्ट्रक्शन में जिसपे आप अपनी रेल की पटरियां बिछा रहे हैं, ये आपके सब कॉन्टिनेंट की, इंडियन सब कॉन्टिनेंट की सबसे पुरानी सभ्यता या सबसे पुरानी सिविलाइजेशन है। ये आपको रियलाइजेशन होता है 1920s के आसपास। अब आप सोचिए कि कितनी ईंटें तो लग गई होंगी तब तक, और ये तो सिर्फ कंस्ट्रक्शन वालों ने, जो आसपास के लोग होंगे उन्हें भी कितनी ईंटें निकाल निकाल के ले गए होंगे। और ये तो इंपॉर्टेंट ये भी है बात करना क्वालिटी ऑफ ब्रिक्स। आप क्वालिटी देखिए कितनी अच्छी होगी कि मैं बात कर रहा हूं आपसे 4700 ईयर्स अगो, इतने साल वो आपकी ब्रिक्स स्टैंड कर गई, इतने साल तक ब्रिक्स आपकी बनी है, मतलब क्वालिटी कितनी अच्छी होगी ब्रिक्स की, जो बेकिंग क्वालिटी है या जो इंजीनियरिंग उस टाइम पे होगी। आज आप देखिए पचास सौ साल में, पचास या सौ साल में आप देखते हैं आपका मकान क्रैक आने लगते हैं, टूटने लगता है। ये 4700 ईयर्स हो गए और तब भी आपकी जो ब्रिक्स है वो इतनी अच्छी कंडीशन में है कि आप उसको रेलवे कंस्ट्रक्शन में यूज कर रहे हैं।
Are you getting my point? ये थी कहानी जिससे हमें पता चलता है कि यहाँ तो इतनी बड़ी और पुरानी सभ्यता है, इतनी बड़ी सिविलाइजेशन थी यहाँ पे, इतनी बड़ी सिटी थी यहाँ पे। अब जैसे हमने बात की टाइमलाइन की, हमेशा हम टाइमलाइन पे ही बात करते रहेंगे, कैसे पीपल सेटल हुए, पीपल सेटल होने के बाद जो सिटीज एंड टाउन्स आते हैं इसकी हम बात कर रहे थे, तो हमने ऐसे ड्रॉ करें फिर से। मैं इसको ड्रॉ इसलिए कर रहा हूं ताकि आपके मन में बिल्कुल ये छप जाए, कोई डाउट ना बचे। ये आपका 2700 बीसी लिख दूं मैं यहाँ पे, तो 2700 बीसी ये आपका इंडस वैली सिविलाइजेशन आ जाता है, जो आपका दिया है यहाँ पे 25 से, यहाँ आप देख सकते हैं 25 26 के आसपास इंडस वैली सिविलाइजेशन आ जाता है। फिर उसके बाद कैसे कुछ लोग सिटीज को छोड़ देते हैं, सिटीज से बाहर चले जाते हैं और सिटीज बिल्कुल खाली हो जाती है, खंडर हो जाती है, बेकार हो जाती है, इसके बारे में भी हम पढ़ेंगे। तो पूरी कहानी इसमें शुरू की जाएगी, कैसे फॉर्मेशन हुआ, कैसे इनका डेवलपमेंट हुआ और कैसे इनका एंड हुआ, ये सारी चीजें हम इस चैप्टर में, फोर्थ चैप्टर में डिस्कस करेंगे। अब हम बात करते हैं सबसे पहले जो साइट थी हड़प्पन सिटीज की। हड़प्पन सिटीज का क्या फॉर्मेशन था, किस तरीके से थी, तो आप सबको मालूम है इंडस वैली के आसपास की ये पूरी सिटीज यहीं पे बसी थी। चाहे आप मेहरगढ़ की बात करें या फिर आप हड़प्पा की बात करें, मोहनजोदारो है, लोथल है और आपका ढोलावीरा होगा, सुर-, सुरकोटरा है, आसपास की जितने सारे सिटीज हैं ये उस टाइम पे डेवलप होते हैं और ये डिस्कवर होते हैं। ये कहानी है 4700 ईयर्स अगो या फिर 2700 बीसी। हमेशा ड्रॉ करता रहता हूं मैं, आप भी अगर कोशिश करें please draw it if you have a notebook. आप सब उम्मीद करता हूं नोटबुक लेके बैठे होंगे, तो इसको जरा आप मेरे साथ ड्रॉ करते जाइए। The more you draw the more it will be in your mind. आपके दिमाग में एक बार डेट्स क्लियर हो जाएंगी ना तो आपको कोई परेशानी नहीं होने वाली, क्योंकि पूरी हिस्ट्री में आप जैसे ट्रेस करने वाले एंशिएंट, फिर आप मिडिवल, फिर आप मॉडर्न जैसे ट्रेस करेंगे ना तो आपके दिमाग में पूरी टाइमलाइन क्लियर होगी। अच्छा इनके बाद ये, इनके बाद ये, इनके बाद ये। अब हम बात करते हैं सिटी लेआउट की। मैंने बात करी आपसे जो इंपॉर्टेंट सिटी थी, हड़प्पा है, मोहनजोदारो है, मेहरगढ़ है, या आपके लोथल है, ढोलावीरा है, अभी राहुल ने बताया कालीबंगन, और ये तमाम सुरकोटरा है, कालीबंगन है, राखीगढ़ी है, बहुत सारी आपकी सिटीज आई एक पर्टिकुलर टाइम पे जो था 2700 बीसी के पास में। यहां जब ये हो जाता है, सिटी लेआउट बनता कैसे, सिटी की क्या डिजाइन होती है, इसके बारे में हम चर्चा करते हैं। तो आपने पिक्चर देखी होगी मोहनजोदाड़ो, नहीं देखी है तो प्लीज देख लेना। देखने से क्या होगा, हिस्ट्री थोड़ी सी क्लियर हो जाएगी, ठीक है। आप उसको पिक्चर को एज अ पिक्चर नहीं देखना, मैं हमेशा अपने लेक्चर्स में आपको पिक्चर की बात करता हूं। पिक्चर आपको, आपको पिक्चर की तरह नहीं देखना है, आपको एज अ UPSC एस्पिरेंट उसको देखना है। आपकी नजर होनी चाहिए उनकी सिविलाइजेशन के ऊपर, उनके कंस्ट्रक्शन आर्किटेक्चर के ऊपर, उनके ट्रेड के ऊपर, कॉमर्स के ऊपर, इकोनॉमी के ऊपर, हर चीज पे आपकी ट्रेड होनी चाहिए। प्रैक्टिसेस के बारे में बात होनी चाहिए, हर चीज हम उस तरीके से पढ़ेंगे, क्योंकि हमारा एक ही गोल है जिंदगी में, हमें IAS बनना है, इसके अलावा कुछ नहीं। IAS और नथिंग, वो वाला फैक्टर आप रखेंगे ना, जैसे मैंने आपको बताया कि जो हिरण है वो अपनी जान बचाने के लिए भाग रहा है, उसका जो कॉज है वो बड़ा है, शेर तो नाश्ता करने के लिए दौड़ रहा है, तो जो हिरण है उसका कॉज बड़ा है, वो अपनी जान के लिए भाग रहा है, और जो शेर है वो नाश्ते के लिए भाग रहा है। आप अपने आप को वही हिरण मानिए, और ये जो शेर है ये आपका टाइम है। आप जितना ज्यादा तेज भागेंगे उतना ज्यादा आप टाइम, कम टाइम में वो चीज कवर कर पाएंगे, क्योंकि आपको अपनी जान बचानी है। आपकी जान में जान तभी तक है जब तक आप IAS बन रहे हैं। आपने वो सपना जो देखा है उसको आप अगर पूरा कर रहे हैं तब तो आपको सब चीजें बढ़िया लगेंगी, नहीं तो फिर सारी चीजें बेकार हो जाती हैं, जग सूना लगने लगेगा आपको, दुनिया खाली हो जाएगी अगर आपका सपना पूरा नहीं होगा। इसीलिए कोशिश करें कि आप पढ़ें और उस चीज को पूरा करें।
Getting my point? तो कोई भी मूवी भी देख रहा है आप, तो मूवी में हमें यह नहीं देखना है कि कौन सा डांस हो रहा है, कौन सा गाना हो रहा है, हमें यह देखना है पीछे कौन सा फॉरेस्ट है। अगर लोकेशन जो है, अगर पीछे कच्छ की लोकेशन है तो हम देखेंगे ये कौन सा है, अच्छा ये व्हाइट सैंड है, मतलब रन ऑफ कच्छ है। अगर आप देखेंगे कोई जंगल है तो आप ये देखो कि ड्राई डेसिडुअस है, वेट डेसिडुअस है, एवरग्रीन है, ये देखो। अगर कोई रिवर है तो आप रिवर में देखो डेल्टा फॉर्म होता है, डेंड्राइट फॉर्म है, या फिर किस तरीके से नदी से मिल रही है। अगर आप सी देखते हैं, बीचेस का कोई सीन है तो आप पता करने की कोशिश करो कौन सा बीच है। बीच में भी बहुत सारे टाइप्स होते हैं, वो सारी चीजें हमें पता होनी चाहिए। आपको बात समझ में आ रही? हर चीज में कहीं ना कहीं आप अपना ऑब्जर्वेशन स्किल लगाओ। UPSC ने एक सवाल पूछा था, वो सवाल जो आपका आया था वो किटकैट के रैपर पे लिखा था। एक और UPSC ने सवाल पूछा था जिसमें वो पूछ रहा था कि जो खाने के रैपर होते हैं उसमें क्या-क्या लिखा होता है। तो ये सारी चीजें आपको कहां से पता चलेंगी? ये आपको ऑब्जर्वेशन स्किल चाहिए। ऑब्जर्वेशन स्किल कहां से आएगा? जब आप चीजों को ध्यान से देखेंगे, क्योंकि आप उस चीज को समझने लगोगे। बैकग्राउंड देखो, कंस्ट्रक्शन देखो, मटेरियल देखो, ज्योग्राफी देखो, ठीक है। हर चीज में वही ऑब्जर्व करना है, हर मूवी में। हो सके तो पेन और कॉपी लेके बैठो पिक्चर देखने, तो नोट करते जाओ कोई नई चीज है। वापस आते हैं तो मोहनजोदाड़ो सबको देख लेनी है, सबको देखनी है, क्यों? उससे आपको आर्किटेक्चर का समझ में आ जाएगा। चाहे टू एक्स पे देख लो, मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता, लेकिन उस चीज को देखना है। You have to watch it either on two X, that makes no difference, but you should get the idea how things were, because the construction and all is shown there. Construction, seal, artefacts, potteries, ये सारी चीजें दिखाई हैं, तो आपको थोड़ा आउटलुक समझ में आ जाएगा। तो अब हम बात करते हैं सिटी लेआउट की। तो सिटी जो थी वो वेस्ट और ईस्ट में बटी हुई थी। तो जो वेस्ट का इलाका होगा, वेस्ट का इलाका आपका बड़ा होता था, जिसको आप सिटाडेल कहते थे, ये किले की तरह होता था, हायर फोर्ट किले की तरह। और जो ईस्ट का इलाका है वो छोटा था, लोअर टाउन था, यहाँ पे जो आम आदमी है वो रहते थे। वेस्ट में जो ट्रेडर्स हैं, जो हेड हैं या जो पूरी सिटी को चला रहे हैं वो रहते थे। स्वाभाविक सी बात है, तो वेस्ट की जो पॉपुलेशन है वो कम होगी, तो वेस्ट जो है वो कम जगह में बना होगा। ऑन the other hand जो ईस्ट है उसमें पॉपुलेशन ज्यादा होगी, तो वो काफी विस्तार से बना हुआ था, काफी बड़े इलाके में बना था। उसके बाद हम बात करें जो बनाया कैसे गया था, तो जो मटेरियल यूज किया गया वो बेक्ड ब्रिक्स यूज की गई। इसकी कहानी मैंने आपको बता दी है कि आप देखिए कहां पे उसको यूज किया जा रहा था। बेक्ड ब्रिक्स को 2700 बीसी वो हो गया 4700, 5000 साल पुरानी ईंटें आप लगा रहे हो कंस्ट्रक्शन में, रेलवे के। रेलवे कंस्ट्रक्शन में हम कोई भी चीज जो यूज करते हैं वो कम से कम ये देखते हैं कि इसमें इतनी स्ट्रेंथ है जो आपका लोड बियर कर पाए। क्या वो चीज लोड बियर कर पा रही है? ये चीज आपको कहां से समझ में आएगी? ये चीज इससे समझ में आती है क्वालिटी कितनी अच्छी होगी ब्रिक्स की। आज भी वो जो बिल्डिंग्स हैं, बहुत सारी बिल्डिंग्स आज भी खड़ी हैं। क्यों खड़ी हैं? क्योंकि उनकी क्वालिटी बहुत अच्छी थी। अब क्वालिटी से एक और सवाल आता है कि आखिर ऐसे कैसे बनाई उन्हें। तो इसमें एक पैटर्न होता है इंटरलॉकिंग का। इंटरलॉकिंग में मतलब आप ये समझिए कि सपोज ये ईंट है और ये ईंट आपने इसमें एक दूसरे में लॉक कर दी, तो इसमें स्ट्रेंथ आ जाएगी, ये स्ट्रेस और प्रेशर हर चीज सहन कर पाएगी। और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट फीचर था। इसका मैं डायग्राम और बना देता हूं। इंटरलॉकिंग में कुछ इस तरीके से आपको सामने से दिखेगा।
ये होगी आपकी इंटरलॉकिंग, गेटिंग। और इंटरलॉकिंग ये आपका फ्रंट व्यू है, इसको आप कहेंगे फ्रंट व्यू। और आपको टॉप व्यू भी बता देता हूं, टॉप व्यू ऐसा होगा, दो ईंटें इस तरह रखी जाएंगी, फिर एक ईंट इस तरह, दो ईंटें इस तरह रखी जाएंगी, इस तरीके से कॉम्बिनेशन बनाया जाएगा। फिर एक ईंट या दो ईंट रख दी, फिर ऐसे रख दी, और ये पूरा आपका इंटरलॉकिंग पैटर्न ऐसा चलता जाएगा। ये था कंस्ट्रक्शन सिस्टम। साथ में फायर ऑल्टर मिला है, कालीबंगन और लोथल की जगह में फायर ऑल्टर, हवन कुंड। आपने सुना होगा हवन के लिए जो एक वो जो कुंड बनता है, एक जो एक डीप पिट जैसी बनती है, वो हवन कुंड कहता है, कहलाते हैं उसका। तो अगर ये आपको कालीबंगन और लोथल में मिल रहे हैं, इसका मतलब है सेक्रीफाइस होते थे वहां, किसी प्रकार का सेक्रीफाइस होता होगा, किसी प्रकार की बलि दी जाती होगी, ये इस तरीके की प्रैक्टिस होंगी वहां, क्योंकि फायर ऑल्टर मिला है वहां पे। कालीबंगन, कालीबंगन कहां पे है? राजस्थान में। लोथल कहां है? गुजरात में। यहाँ पे आपको फायर ऑल्टर देखने मिलेगा। स्टोर हाउसेस देखने मिलेंगे, स्टोर हाउसेस आपको मिले मोहनजोदारो, हड़प्पा और लोथल में। अब स्टोर हाउसेस क्यों काम आते हैं? आपके पास कोई सामान है स्टोर करने के लिए तब तो आपके स्टोर हाउसेस काम आएंगे, लेकिन अगर इन सिटीज में स्टोर हाउसेस हैं, खाना इनमें स्टोर किया जा रहा है, मतलब आपकी जो प्रोडक्शन ऑफ क्रॉप्स थी वो मोर देन रिक्वायरमेंट थी, आपके पास फूड सफिशिएंसी थी और मोर देन रिक्वायरमेंट आपकी फूड प्रोडक्शन हो रही थी, तभी तो आप स्टोर करेंगे। अगर आपके पास दस रुपए हैं और दस रुपए आपके अगर डेली कंजम्पशन में लग रहे हैं तो आप सेविंग्स कैसे करेंगे? सेविंग्स आप जब करेंगे जब आपके पास पंद्रह रुपए हैं, दस रुपए आपका खर्चा है तो पांच सेविंग्स हो जाएगा। इनके पास स्टोरेज सिस्टम था, that shows that store houses were used, that shows that production was high. Production high है, क्रॉप्स जो है वो ज्यादा हो रहे हैं, क्रॉप यील्ड ज्यादा है। अब प्रोडक्शन हाई है, इससे मैं एक और चीज लिंक करूंगा, वो आगे देखिएगा। एक इंपॉर्टेंट बात और, मोहनजोदारो पर्टिकुलर सिटी की बात कर ले, इसमें कुछ खास चीजें मिली हैं। पहली चीज तो जो मैंने बताया, एक ग्रेट बाथ मिला है। अब ग्रेट बाथ समझिए, आज के समय में मैं ही आपसे बोलूं, आपको एक स्विमिंग पूल बनाना है। स्विमिंग पूल बनाने में हमें क्या चाहिए? सबसे पहले तो हमें चाहिए कि उसको इस तरीके से लाइनिंग करे कि उसका स्ट्रक्चर इंटैक्ट रहे, मजबूत रहे। फिर उसके बाद पानी जो उसमें जाए वो पानी जमीन में ना चला जाए, तो पानी उसके अंदर ही रहे। उसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, उसकी प्लास्टरिंग करनी पड़ेगी। तो इसको प्लास्टरिंग की गई थी टार से, नेचुरल टार जो नेचुरली अवेलेबल होता है ना टार, उससे इसकी पूरी प्लास्टरिंग की गई थी इस ग्रेट बाथ की। इसको यूज किया जाता था किसी खास फेस्टिवल में, कोई त्योहार होता था उस समय इसमें जो एलिट्स हैं या फिर जो बड़े लोग होते थे वहां के, जो वेस्ट में सिटाडेल में रहते थे, वो लोग इसमें बात करते थे फेस्टिवल के टाइम पे, कोई इंपॉर्टेंट रिचुअल के टाइम पे। इसके साथ इसको साफ करने के लिए भी व्यवस्था बनाई गई थी कि इसका पूरा पानी निकालना है, उसको साफ करना है, जैसे स्विमिंग पूल में होता है वैसा इसमें भी बनाया गया था, पूरा साफ करने की व्यवस्था। इसके बाद एक और पॉइंट आप देखेंगे तो इसमें सीढ़ियां बनाई गई थी नीचे उतरने के लिए। सीढ़ियां अगर नीचे उतरने के लिए बनाई गई हैं दोनों तरफ, तो आपको इसके आर्किटेक्चर के बारे में आप समझिए कितना ज्यादा state of the art design होगा। उसके बाद जो कमरे बनाए गए थे कि जो बाथ के बाद आएंगे आप, जब आप स्नान लेने के बाद आएंगे तो उसके बाद आपको अगर क्लोथ चेंज करने हैं, कपड़े बदलने हैं, कोई भी चीज करनी है, उसके लिए आपको चेंजिंग रूम्स वगैरह दिए हैं।
तो आप सोचिए बिल्कुल फाइव स्टार फैसिलिटी है कि बढ़िया स्विमिंग पूल जैसा बनाया गया है। उसके अलावा आपके पास सीढ़ियाँ हैं स्विमिंग पूल में उतरने के लिए और उसके अलावा आपके पास चेंजिंग रूम्स भी है। तो ये आपको नहीं लगता फाइव स्टार फैसिलिटी है? एक और एस्पेक्ट देखिए आप यहाँ पे, फाइव स्टार फैसिलिटी एक हो गई आपकी मोहनजोदारो के ग्रेट बाथ की, ये आपको याद रखना, किसी भी हाल में ये नहीं भूलना है कि ग्रेट बाथ कहाँ मिला था। अभी आगे आके मैं सवाल पूछूँगा आपसे। उसके बाद एक वेल मिला है, जो वेल है ये कुएँ के, कुआँ जो है वो पानी स्टोर करने के लिए, ये भी आपको मोहनजोदाड़ो में देखने मिलेगा। वेल्स, बहुत सारे वेल्स मिलेंगे। उसके बाद आपको नेक्रोपोलिस या फिर कहें जहाँ पे लोगों को गाड़ दिया जाता है, जो बरियल प्लेस होती है, वो भी आपको देखने मिलता है। बहुत सारे ऐसे बरियल प्लेस हैं, छोटे छोटे ऐसे माउंटेन जैसे ऐसे ईंटों के बना दिए गए हैं, जो बरियल प्लेस है वो भी आपको मोहनजोदाड़ो में देखने मिलती है। तो आपको ग्रेट बाथ मिलेगा, बरियल प्लेस मिलेगी और वेल्स, तीन चीजें आपको मोहनजोदाड़ो में याद रखनी है। अब हम बात करें हाउसेस किस तरीके के घर थे, नालियाँ किस प्रकार की थी, गलियाँ किस प्रकार की थी, प्लानिंग कैसी थी। मेंस में एक सवाल आ चुका है इसकी टाउन प्लानिंग ऑफ मोहनजोदाड़ो का, इसलिए हमें बहुत important town planning of Indus valley civilization ही आ चुका है, तो इसलिए ये बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इसको ध्यान से हम पढ़ने वाले हैं। हाउसेस देख लीजिए, हाउसेस में एक बहुत ही इंपॉर्टेंट सिनेरियो ये है कि आप देखिए वन एंड हाफ ये जो आपका जो हाइट है ये एक या फिर दो समझिए, मतलब एक माला, ये देखिए यहाँ पे देखिए डायग्राम में एक माला या दो माला। उस समय जब हट में रहता था आदमी तब ये डबल स्टोरी बिल्डिंग बना रहे हैं, और डबल स्टोरी बिल्डिंग बनाने के अलावा बीच में आँगन छोड़ेंगे, एक कोर्टयार्ड होगा। इसको ऐसे समझिए, ये आपके इस तरीके से, ये इसका टॉप व्यू है, तो यहाँ पे इन्होंने कोर्टयार्ड छोड़ दिया, ये पूरा कोर्टयार्ड है, और यहाँ पे रूम्स हैं, ये वन स्टोरी या टू स्टोरी हो सकते हैं। कुछ में कुएँ भी थे, इंडिविजुअली हर घर में वेल है, मतलब पानी की व्यवस्था है, बाथिंग एरिया है। आज हम स्वच्छता अभियान के लिए बात कर रहे हैं, पांच हजार साल हो गए हमें, लेकिन पांच हजार साल पहले इनके पास proper bathing and toilet facility अपने घर में थी। आप बात समझ पा रहे हैं ये कितने ज्यादा एडवांस सिविलाइजेशन थे। आज as India five thousand years after this Indus valley civilization we are still struggling for Swachhata Abhiyan, for ODF, that open defecation free status. हम आज भी कोशिश करते हैं कि भाई ओपन डेफिकेशन फ्री हो जाए इंडिया, लेकिन पांच हजार साल पहले ये व्यवस्था थी। इसके बाद आप बात करिए ड्रेन्स की। ड्रेन्स किस तरीके से बनाई गई थी, तो नालियाँ जो बनाई गई, जो ड्रेन्स बनाई गई वो बिल्कुल सीधी थी और हर घर के साथ नाली बनाई गई थी, क्योंकि घर के नीचे नाली थी, इसका मतलब है पहले नाली बनी होगी फिर घर बना होगा। तो आप सोचिए कितनी वेल कंस्ट्रक्शन होगी, कितनी प्लानिंग कितनी अच्छी की होगी कि यहाँ से आपका ड्रेनेज सिस्टम जाएगा। ड्रेनेज सिस्टम में हल्का सा इंक्लिनेशन था, ये क्यों होगा, नहीं तो पानी फ्लो नहीं करेगा। एक और इंपॉर्टेंट बात आप ये समझिए, जो छोटी नाली है, जो छोटा ड्रेनेज है, वो जाके बड़े ड्रेनेज से कनेक्ट हो जाएगा। इससे आपकी क्लीनिंग में प्रॉब्लम नहीं होगी और आपका कभी भी वाटर और वाटर चोकेज होता है, जो सिटीज में पानी भर जाता है, नाली का पानी रोडों पे आने लगता है, वो चीज नहीं होगी कभी।
और उसके अलावा आप देखिए इंस्पेक्शन होल्स थे कि अगर आपकी ये रोड बनी है, रोड के अगर नाली जहाँ है, छोटे छोटे ऐसे मैन होल दिए रहेंगे, इंस्पेक्शन होल दें, जहाँ से आप ये देख सकते हैं कि अगर नाली चोक हो रही है तो उसको आप इंस्पेक्ट कर सकते हैं। कितनी एडवांस्ड है ये प्लानिंग। स्ट्रीट्स के बारे में बात करें तो जो स्ट्रीट्स है वो हमेशा 90 डिग्री एंगल पे कट करेंगी, बिल्कुल सीधी सीधी रोडें हैं, कहीं कर्वेचर नहीं होगा। एक और इंपॉर्टेंट बात करें तो जो घर है, घर का कभी अगर ये हाईवे है आपका, तो इस हाईवे पे कभी आपकी दरवाजा नहीं होगा घर का। घर का दरवाजा हमेशा ये पीछे वाली जो स्ट्रीट होगा इससे दरवाजा होगा। एक बार मूवी देखें तो ये सारी चीजें उसमें ऑब्जर्व करनी है हमें। मूवी देखें जब तो ये सारी चीजें जो मैं इसमें जो भी एस्पेक्ट बता रहा हूं टाउन प्लानिंग के, हर चीज को ऑब्जर्व किया जाए। उसके बाद आप देखिए स्ट्रीट्स की बात कर रहे थे जो, स्ट्रीट्स के बाद ड्रेनेज बहुत ही प्रॉपर है, हाउसेस बहुत ही प्रॉपर है, ये पूरा प्लान्ड था, इतनी शानदार सिटी बनाई थी इनने। तो ये सारा जब मेंस में सवाल पूछा गया था तो ये सारी चीजें हमें लिखनी थी, स्ट्रीट्स के बारे में, उनके हाउसेस के बारे में, कोर्टयार्ड के बारे में, रूफ के बारे में, टॉयलेट या फिर बाथिंग एरिया के बारे में और वेल्स के बारे में। अब हम बात करते हैं क्राफ्ट की, क्योंकि उस टाइम के जो लोग थे स्वाभाविक सी बात है वो खाने पकाने के लिए और ज्वेलरी वगैरह फैशन के लिए यूज तो करते होंगे। इसमें बात आती है ब्रॉन्ज की। अब ब्रॉन्ज समझिए, ब्रॉन्ज जो है कॉपर और टिन को जब मिक्स किया जाता है तो उससे बनता है ब्रॉन्ज। हिंदी में उसको हम कहते हैं कांसा। कॉपर और टिन को मिक्स करके उससे आपका ब्रॉन्ज बन जाता है। उसके बाद आप देखिए इससे क्या फायदा है, आपके जो टूल्स हैं, वेपन्स हैं और तमाम तरीके के जो भी आपके ऑर्नामेंट्स हैं, ज्वेलरी हैं, जेवरात हैं, वो सारे बनने वाले हैं आपके कॉपर से या ब्रॉन्ज से। जो बर्तन बनने वाले हैं वो भी आपके आप मेटल के बनने लगे। पहले बन रहे थे क्ले के, अब आपके मेटल के बनेंगे। पूरे जो भी बर्तन है वो मेटल के बनने लगे। इसके साथ आप देखिए गोल्ड एंड सिल्वर का भी यूज होने लगा, सोना और चांदी का भी उपयोग हो रहा था काय के लिए, बर्तन बनाने के लिए, और साथ में आपके ये जो तमाम जेवरात हैं, ज्वेलरी बनानी है, ऑर्नामेंट्स बनाने, आभूषण बनाने, उन सब के लिए आप यूज करने लगेंगे सिल्वर का और गोल्ड का। अब ये देखिए कितने फैंसी ये कमरबंद है, कमर में आप जो बांधते हैं वो हो गया। फिर उसके बाद कमरबंद के बाद ये, ये पैर में और हाथ में पहनने के लिए हो गए, ये गले में पहनने के लिए, ये तमाम चीजें, इयररिंग्स थे, इयररिंग्स के साथ इनके रिंग्स थे, रिंग्स के बाद गर्डल्स जिसको आप कहते हैं कमरबंद वो थे, नेकलेसेस थे, कितने सुंदर सुंदर नेकलेसेस हैं। आम ये जो हाथ में आप पहनते हैं वो भी थे, पैर में पहनते हैं एंकलेट्स, वो भी, बहुत सारी चीजें थी। स्टोन्स जो वेट है, वेट्स का भी बहुत ज्यादा यूज किया जाता था। आप देखेंगे कि जो स्टोन वेट है वो चर्ड के बनाए जाते हैं, तो काफी महंगे और प्रीशियस स्टोन के वेट्स, या फिर आप आज के समय हम देखते हैं जिनको हम हिंदी में बाट कहते हैं, इस तरीके का स्ट्रक्चर बना होगा, एक ऑक्टाहेड्रल सा, उसमें वन के जी लिखा होता है, हम सब्जी वगैरह लेने जाते हैं, वो चीज ये चर्ड की बनाते थे और ये काफी प्रेशियस स्टोन होता था, उसके ये वेट्स बनाए जाते थे। बीड्स जो मैंने आपको पिछले टाइम पे भी समझाई, एक तरीके से इसमें आप बोर कर देंगे और बोर करके आप इसको पूरी एक माला बना के इसको पहन सकते हैं। अब बोर करने के लिए आप समझिए उस समय कितनी प्रॉपर इंजीनियरिंग होगी। आज तो क्या है, इसको आप फिक्स कर दीजिए, कहीं पे एक वाइस से, वाइस आप समझते हैं, वाइस जिससे आप किसी भी चीज को होल्ड कर सकते हैं, उसमें आप फिक्स कर दीजिए और यहाँ से आप ड्रिल कर दीजिए उसमें। लेकिन उस टाइम पे कितनी बढ़िया इंजीनियरिंग रही होगी, उस टाइम का क्या कैलिबर रहा होगा, उनके जो स्पेशलिस्ट रहे होंगे उनमें कितना ज्यादा अंडरस्टैंडिंग होगी इस चीज की। सील्स बहुत इंपॉर्टेंट है, ये भी हमें मूवी में ऑब्जर्व करना है। सील्स इंपॉर्टेंट क्यों है? स्टील्स में आप देखेंगे सील्स जनरली जो साइज होती थी या तो वो रेक्टेंगुलर होगी या प्रॉपर स्क्वायर होगी। तो स्क्वायर सील ज्यादा देखी गई जिनका डायमेंशन जो होता था वो टू इंच इंटू टू इंच होता था। ये इस तरीके की सील बनाई जाती थी। इसके अलावा एक और बात इंपॉर्टेंट जो आपको देखने वाली है वो ये है कि ये जो है इसमें एनिमल कार्विंग होती थी। एनिमल कार्विंग में आप देखिए यहाँ पे आपको बुल दिख जाएगा, यहाँ आपको यूनिकॉर्न दिख जाएगा, इसको एक सिंगा कहते हैं। उसके बाद यहाँ पे देखेंगे शेर है, यहाँ पे आपको एक और दूसरा जानवर समझ में आ रहा है। इसके बाद यहाँ पे आपको ये हाथी दिख रहा है। तो अलग-अलग प्रकार के जानवरों को अलग-अलग सील में डिपिक्शन था। यहाँ पे एक बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट सील जो है उसको कहते हैं प्रोटोशिवा या फिर पशुपतिनाथ। तो पशुपति की जो ये सील है, ये पशुपति सील बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट मानी जाती है। और ये जो सील है ये भी आपको वहीं से इंडस वैली सिविलाइजेशन से प्राप्त होती है। तो ये सील्स आपको क्लियर हो गई यहाँ तक। पॉटरीज की मैं बात कर लेता हूँ। पॉटरीज में जो है ये हमेशा जो आपकी रेड क्ले की बनाई गई, रेड क्ले की आपकी पॉटरीज बनाई जाएंगी और उस पर फिर ये डिजाइन कर दी जाएगी। आप देखिए ज्योमेट्रिकल पैटर्न्स हैं या फिर कुछ भी रैंडम पैटर्न्स आपके पॉटरी में बना दिए जाते थे। तो यहाँ तक हमने ज्वेलरी, पॉटरी, बीड्स, इन तमाम चीजों की बात कर ली। अब हम बात करते हैं मेहरगढ़ पर्टिकुलरली एक साइट है जो उसकी। तो मेहरगढ़ में क्या होता है, पांच हजार बीसी मतलब लगभग सात हजार साल पहले की ये बात है, सेवन थाउजेंड ईयर्स अगो, जहां पे मेहरगढ़ की बात है, ये डेवलप होना चालू हुआ। इसमें आपको जो सिल्वर का एक वास है, सिल्वर का एक वास मतलब आप समझिए इस तरीके का एक चांदी का बना हुआ है, उसके वो आपको मिलेगा मोहनजोदाड़ो में। तो ये पूरा जो सिल्वर वास है वो आपको मोहनजोदाड़ो में मिलता है, जिसमें कपड़े देखे गए, क्लोथ्स वर फाउंड। तो कपड़े आपको मिलते हैं सिल्वर के, सिल्वर वास में आपको कपड़ा मिल रहा है मतलब कॉटन यूज होता था, ये क्लियर हो गया। उसके बाद कॉटन यूज हो रहा है तो कॉटन को बनाते होंगे, कॉटन कैसे बनाते होंगे, उसके लिए आपको स्पिंडल चाहिए। आप आज भी आप देखते हैं धागे की रील जिसको हम कहते हैं सामान्य भाषा में, इस तरीके का मिलता है और इसके ऊपर ऐसे धागा लिपटा होता है पूरा, आपने देखा होगा बाजार में मिल जाता है ये चीज है। तो उस टाइम पे उसको स्पिंडल वोल की तो जरूरत पड़ती होगी जिसपे आप धागे को लपेटेंगे, तो वो बनाया जाता है टेराकोटा मतलब पकी हुई मिट्टी का, या फिर फियांस। फियांस एक तरीके से एक आर्टिफिशियल मटेरियल है जिसको आप गम और सैंड और क्वार्ट्ज पाउडर वगैरह मिला के बनाते हैं। तो ये आर्टिफिशियली बनाया जाता था, मतलब इनको तब आइडिया था कि आपको आर्टिफिशियली स्टोन टाइप मटेरियल कैसे बनाना है, ये बहुत बड़ी उपलब्धि है। टेराकोटा और फियांस ये भी इंपॉर्टेंट चीज है। फिर आप देखेंगे इससे क्या होता था, ये काफी शाइनी हो जाता था। आप देखिए चमकदार सरफेस है, चमक रहा है, तो ये काफी चमकदार सरफेस हो जाता था फियांस का बनाने से। और इसका जो कलर है वो आपका ब्लू या सी ग्रीन कुछ भी इस प्रकार के कलर्स के बनाए जाते थे। जो गम मिला रहे हैं, अगर गम ज्यादा मिलाएंगे क्वार्ट्ज के हिसाब से अलग कलर आएगा, अगर गम ज्यादा मिला रहे हैं तो अलग कलर। तो ये आपको समझ में आ गया फियांस के बारे में, और मेहरगढ़ के बारे में भी हमने बात कर ली।
कि उसने ग्रो कब करना चालू किया और आपको कॉटन कैसे मिलता है, कब मिलता है। अब एक और इंपॉर्टेंट चीज है, ये आप देखिए, ये बूढ़े दादाजी को देखिए, इसको प्रीस्ट कहा जाता है। This is called the bust of priest, या फिर आप कैसे कह सकते हैं स्कल्पचर। ये जो मूर्ति मिली है प्रीस्ट की, इनको पंडित माना जाता है। उस समय ये कहा जाता है ये पंडित थे। इनका आप ये देखिए, यहाँ माथे पे जो लगाए हैं ये भी ज्वेलरी, उसके बाद हाथ पे ये ज्वेलरी दिख रही है आपको। इसके बाद ये देखिए इनकी दाढ़ी देखो आप, एकदम कितनी वेल डिफाइंड है, कितने बढ़िया तरीके से आपने इसको डिजाइन किया है दाढ़ी को। इससे ये समझ में आता है कि काफी लुक इनको परफेक्ट चाहिए। लुक परफेक्शन के लिए मतलब कहीं ना कहीं ये फैशनेबल है, फैशन पे ध्यान दिया जा रहा है, ये आपको समझ में आएगा। फैशनेबल होने का ये। और देखिए ये बढ़िया फूलदार ये शॉल ओढ़े हैं, इससे भी समझ में आता है कि फैशन कर रहे हैं, फैशनेबल है। राइट साइड का इनका जो शोल्डर है वो विजिबल है और लेफ्ट साइड का शोल्डर इनका जो है वो कवर्ड है यहाँ से। तो यहाँ से समझ में आता है they were fashion sensitive also, they knew about fashion. उनको पता है आपके जो आज के समय मेकअप होता है, मेकअप का भी बहुत ज्यादा आइडिया था। आप चाहे काजल की बात करें या फिर फेस पाउडर या ये सारी जो आज के समय चीजें मिलती हैं वो उस समय भी पता था उनको, इतनी सारी चीजें। जी हाँ राजमाता, ये सवाल जो था पुराना जो मैंने डिस्कस किया वो पूछा गया था मैं इसमें। तो मेकअप का भी उनको काफी अच्छा आइडिया था, चाहे आप बात करें काजल की, काजल के अलावा और भी चीजें जो है उन सब के बारे में इनको आइडिया था। मेकअप में फेस पाउडर है और इन सब चीजों का बहुत अच्छे से आइडिया था। जो वीमेन है वो मेकअप करती थी और ये जो आपके इयरिंग्स वगैरह हैं ये मेल भी पहना करते थे, मेल भी काफी ज्वेलरी पहना करते थे उस समय। अब देखिए जो मैं फियंस के बारे में बात कर रहा था, फियंस जो बनाई गई उससे बीड, चूड़ियां, कान के जो बाले हैं, ये सारी चीजें बनाई जाती थी उससे। लेकिन इसमें ये देखिए कितना ज्यादा स्पेशलाइजेशन लगता होगा और इससे हमें समझ में आता है कि इंडस वैली सिविलाइजेशन की इतनी बड़ी बड़ी सिटीज में कहीं ना कहीं स्पेशलिस्ट तो रहे होंगे। कुछ स्पेशलिस्ट जिन्हें स्टोन कटिंग में महारत हासिल की होगी, क्योंकि आप देखिए दिस इज सो परफेक्ट, ये पर्टिकुलर विजुअल आप देखिए this is so perfect. Face जो है वो वेल डिफाइंड है, जो आईज बनी है वो वेल कार्व्ड आईज है, हाफ क्लोज्ड आईज है और एलोंगेटेड आईज है। यहाँ पे आप देखिए नोज जो है वो शार्प नोज दिखाई गई है और ओंठ जो है, जो लिप्स दिखाए गए हैं, the protruding lips, the beard is very clearly defined, even the motifs जो ये हाथ फूल फूल पत्ती बनी है शॉल पे वो भी कितना क्लियरली दिखाई दे रहा है। तो इससे समझ में आता है स्टोन कटिंग का अच्छा खासा आइडिया था। पॉलिशिंग ऑफ बीड्स, इसका हमें समझ में आता है जिस तरीके से ने फीन्स की बीड्स वगैरह बनाते थे और जो ज्वेलरी बनाते थे उससे। साथ में जो सील्स हैं, सील्स की कार्विंग आप देखिए कितनी क्लियर है और इससे भी समझ में आता है। सील उस समय होता था आईडी कार्ड, आपका आईडी कार्ड होता है कॉलेज में, ऑफिस में, उस तरीके का आईडी कार्ड होता था सील, और उस आईडी कार्ड का यूज किया जाता था कहीं भी आपको जाना है, कोई भी ट्रेड करना है, तब आपको आईडी कार्ड की जरूरत पड़ेगी। अब जब हमने बात कर ली है इतने सारे मेटल्स की और इतनी सारी चीजों की, तो बात बनती है कि रॉ मटेरियल्स इनको कहाँ से मिलते थे, कहाँ से प्रोक्योर करते थे। तो जो भी चीजें हैं, जैसे मान के चलिए नेचुरली ग्रो हो रही हैं या फिर फार्मर्स के द्वारा है, तो या तो वो प्रोसेस्ड मिलेंगी और फिर उसको फिर आप फिनिश गुड्स में कन्वर्ट करेंगे। कॉपर की बात करें पर्टिकुलरली तो कॉपर राजस्थान और ओमान से मिलता था हमें। ओमान से मिलना मतलब आप समझ गए ना, इंटरनेशनल ट्रेड हो रहा है, इंटरनेशनल ट्रेड होगा, इंपोर्ट होगा।
उसके बाद आप देखिए टिन जो है, टिन और कॉपर को मिला के आप ब्रॉन्ज बना रहे हैं और आपको जो ये टिन जो मिल रहा है वो अफगानिस्तान और ईरान से मिल रहा है। यहाँ पे भी देखिए इंटरनेशनल ट्रेड हो रहा है। इसके बाद जो सोना है वो कर्नाटका से मिलता होगा। आपने केजीएफ मूवी देखी है, Kolar gold mines, gold field sorry, तो केजीएफ है, इसे आप याद रखेंगे कि जो सोना है कहाँ मिला आपको, कर्नाटका में। उसके बाद आप स्टोन्स की बात करें तो पत्थर जो है महंगे महंगे पत्थर एक से एक गुजरात में, ईरान में और अफगानिस्तान में तीन जगह से आपको प्रेशियस स्टोन भी मिलते हैं। ये हमें याद रखना है। बहरीन में कुछ सील्स मिली हैं, हड़प्पा की कुछ सील आपको सुमेरिया में भी मिलेगी। जो सुमेरिया एरिया है वो मेसोपोटामिया के आसपास का इलाका जो कहते हैं आप, जो आपकी टिग्रिस और यूफ्रेटिस के आसपास बसा हुआ था वो। लेपिस लजुली एक महंगा पत्थर था, वो आपको मिला। ऐसे तरीके के पत्थर आपको मिलते, गोल्ड मिला, लेड मिला, ये सारी चीजें आपको बहुत ज्यादा चीजें इंपोर्ट की जाती थी। एगेट है, एमिस्ट है, कार्निलियन है, ये सारी चीजें वहां से इंपोर्ट की जाती थी अलग अलग सिटी से, और इसके हमें प्रूफ्स मिलते हैं बहरीन में, साथ में सुमेरिया में, जहां पे आपको सील्स वगैरह के एग्जाम्पल मिले हैं। <clears throat> अब मैंने आपसे थोड़ी देर, देर पहले एक स्लाइड में डिस्कस किया था कि जो फूड है, फूड सरप्लस था उनके पास, सरप्लस था तभी तो वो स्टोर कर रहे थे। अगर फूड सरप्लस है या स्टोर कर रहे हैं तो वो क्यों कर पा रहे हैं? क्योंकि उनके पास बेटर फीचर्स होंगे इरिगेशन के, या बेटर फीचर्स ऑफ एग्रीकल्चर होंगे। बेटर फीचर्स ऑफ एग्रीकल्चर का मतलब यह है सीधा सीधा, सबसे पहले तो उनके पास क्या होगा, इरिगेशन फैसिलिटी होगी, सीड्स होंगी, प्लॉ करने के लिए जो हल चलाते हैं वो हल बढ़िया प्रकार का होगा। तो इनने देखिए पहले तो इनने लकड़ी का हल बनाया, बाद में उसके ऊपर कॉपर का ये जो नुकीला हिस्सा है ना हल का, इसको उन्होंने कॉपर का बना दिया था, जिससे पेनिट्रेशन जो है वो डीपर पेनिट्रेशन हो और जो आपकी सॉइल है उसको आप डीपली प्लॉ कर पाए। तो ये पूरा जो सॉइल है इस तरीके से प्लॉ हो जाती है। इससे आपका एयर एब्जॉर्बिंग, नाइट्रिफिकेशन बढ़ता है, नाइट्रिफिकेशन के साथ वाटर एब्जॉर्प्शन भी काफी बढ़ जाता है। ये सारी चीजें हो रही थी बैकग्राउंड में। वाटर सप्लाई बढ़ रहा है, वाटर के साथ आप देखेंगे पैस्चर वगैरह होगा तो एनिमल सेटलमेंट भी होंगी। बच्चों का खिलौना है, जैसे ये खिलौने में दिखाया गया, ये खिलौने का प्लॉ है, लेकिन इससे हमें जो डिजाइन रही होगी उस टाइम प्लॉ की वो हमें समझ में आ जाता है इसको देख के। साथ में फल वगैरह इकट्ठा करना, ये सारी चीजें तो चल ही रही थी। एक इंपॉर्टेंट बात यह है कि मछली भी काफी इंपॉर्टेंट पार्ट था उनके खा, उनके न्यूट्रिशन का या उनके डेली डाइट का। तो fish was a important source. इसके अलावा एनिमल हंटिंग भी होती थी, जो वाइल्ड एनिमल्स वगैरह हैं उनको भी हंट किया जाता था फूड के लिए। तो यहां तक अपन सारा क्लियर कर चुके हैं जो भी चीजें हैं। और ये ग्रो क्या करते थे ये भी मैं आपको बता दूं, तो सामान्य चीजें जैसे आप वीट है, फिर बार्ली है, पल्सेस हैं, ये सारी चीजें ग्रो करते थे, राइस ग्रो करते थे, लिनसीड्स हैं जो दाल वगैरह है, मस्टर्ड है जो आपका आज के समय सरसों जो हम कहते हैं, वो सारी चीजें उस समय भी ग्रो हुआ करती थी। हम सिटीज में मोहनजोदाड़ो कवर कर चुके हैं। अब हम दूसरी सिटी जिसकी हम बात करें वो है हमारी हड़प्पा में गुजरात के आसपास की सिटी, उसका नाम है आपके धोलावीरा। अब धोलावीरा को मैं हाईलाइट कर देता हूं, ये आपकी धोलावीरा हो गई। एक सिटी है लोथल, उसको भी हम डिस्कस करेंगे।
तो ढोलावीरा के बारे में समझते हैं। तो ये जो खेदर बेट करके, खादर बेट करके एक जगह है रन ऑफ कच्छ के पास में, रन ऑफ कच्छ के पास की जो जगह है वहां पे आपकी ढोलावीरा सिटी देखी जाती है। इसकी कुछ खासियत है। पहली तो यह है कि पानी जो था फ्रेश वाटर था, मीठा पानी था, नदी का पानी। साथ में आपकी जो जमीन है, जो सॉइल है, वो काफी फर्टाइल थी, काफी उपजाऊ थी। जो सिटी है, सिटी जनरली मैंने आपको बताया दो पार्ट में डिवाइडेड थी, एक आपका वेस्ट और एक ईस्ट। वेस्ट में आपका सिटाडेल है और ईस्ट में आपका कॉमन लिविंग एरिया है। लेकिन यहाँ पे आप एक चीज देखेंगे, यहाँ पे जो सिटी है वो तीन पार्ट्स में डिवाइडेड है। पहले वेस्ट, उसके बाद थोड़ा सा ये खाली जगह, इसको आप कहेंगे ग्राउंड, और ये हो गया आपका सिटाडेल, और ये आपका हो गया कॉमन, या फिर आपके जो वेस्ट ईस्ट में जो एरिया है जो आम आदमी के लिए हो गया। यहां तक क्लियर है। अब ये जो ग्राउंड है इसको यूज किया जाता था किसी सेरेमनी के लिए, कोई फेस्टिवल है, जो भी उनकी प्रैक्टिसेस होती होंगी उसके लिए। अभी तक इनकी जो राइटिंग्स है, इसकी राइटिंग को आप पिक्टोग्राफिक लैंग्वेज कहते हैं। पिक्टोग्राफिक लैंग्वेज मतलब पिक्चर्स के द्वारा ये चीज बताते थे, समझाते थे। तो पिक्टोग्राफिक लैंग्वेज अभी तक हमने डिसाइफर नहीं कर पाए, नहीं तो हमें पता चल जाता कि क्या क्या चीज किस किस चीज के लिए यूज होती थी। इसके अलावा एक बहुत ही ज्यादा बड़ा एक व्हाइट स्टोन के ऊपर हड़प्पा के इंस्क्रिप्शंस मिले। हड़प्पा के इंस्क्रिप्शंस में आप देखेंगे एक मछली बना दी इनने, फिर एक इस तरीके से बना दिया, एक त्रिशूल जैसा। ये अलग अलग प्रकार की चीजें आपको इंस्क्रिप्शंस मिलेंगे और ये पूरा पिक्टोग्राफिक लैंग्वेजेस में आपको ढोलावीरा में देखने मिलता है। ढोलावीरा के बाद इंपॉर्टेंट सिटी जो है वो लोथल। लोथल जो था एक तरीके से आप कहें ये पॉइंट था हमारे इंपोर्ट एक्सपोर्ट का, ये ट्रेड का पॉइंट था हमारे। अगर ये ट्रेड का पॉइंट है तो स्वाभाविक सी बात है यहाँ पे ईरान से या आप देखेंगे ओमान से जो सामान आ रहा है, ये सारी चीजें जब आने वाली हैं, ये सबसे इंपॉर्टेंट चीज आप ये समझिए, साबरमती जो बैंक है, जो नदी है, उसके ट्रिब्यूटरी एक थी, उसके पास में ये बसा हुआ था पूरा आपका लोथल। तो ये साबरमती की जो ट्रिब्यूटरी है उसके पास बसा हुआ है, तो यहाँ पानी की व्यवस्था है। ये गल्फ, गल्फ ऑफ खंबात जो है, गल्फ ऑफ खंबात के पास भी है, तो इसमें डॉकयार्ड भी हो गया। डॉकयार्ड होने के साथ जो स्टोन्स वगैरह हैं ये भी आसपास के इलाके से भी मिल जाएंगे, क्यों ईरान से आ रहे हैं, ओमान से आ रहे हैं और आसपास के इलाके से भी मिल रहे हैं, क्योंकि गुजरात में प्रेशियस स्टोन्स मिल रहे थे। साथ में आप देखेंगे जो स्टोन शेल्स है और मेटल है, इसका भी काफी बढ़िया काम होता था यहाँ पे। आपने देखा होगा कि जहां पे फैक्ट्रीज आज के समय कहाँ लगाई जाती है, जहां पे कोल और वाटर की अवेलेबिलिटी हो, या फिर मार्केट जो है मार्केट पास में हो। इनके केस में क्या था कि रॉ मटेरियल लोथल में मिल ही रहा है, बाहर से भी अंदर से भी, इसीलिए फैक्ट्रीज जो लगी वो यहीं लगी। फिर जो स्टोर हाउसेज है वो भी वहीं बनेंगे। आप जानते हैं फैक्ट्री जहां होती है वहीं स्टोर हाउसेज बनेंगे। आपने देखा होगा डॉकयार्ड में बहुत सारे, ये देखिए यहाँ पे स्टोर हाउसेज वगैरह बन गए, ये चीज हो गई। उसके बाद आप देखिए जो सील और सीलिंग्स है, ये देखेंगे आप तो स्टोर हाउसेज में आपको सीलिंग्स मिलेंगी। सील जब आप कहीं पे मार्क कर देते हैं तो उसको सीलिंग कहते हैं। जहां सील आपने लगा दी तो वो जगह हो गई आपकी सीलिंग। तो ये जो है ये भी आपको जो स्टोर हाउसेज है वहां पे सील और सीलिंग्स मिली। सील की हमने बात की, अलग अलग जानवरों की सील मिलती है वहां पे। इतनी बड़ी बड़ी सिटीज डेवलप हो रही हैं, जब इतनी बड़ी बड़ी सिटीज डेवलप हो रही हैं तो एकदम से पूरी सिविलाइजेशन एंड क्यों हो गई, <clears throat> ये पूरी सिविलाइजेशन खत्म क्यों हो गई, ये चीज हमें समझने की जरूरत है। तो सिविलाइजेशन कब एंड होती है इसके बारे में अगर हम बात करें तो इसकी बहुत सारी थ्योरीज दी जाती है।
There are many theories of this particular thing. Theories कुछ ऐसी हैं, कोई ये मानता है कि 1800 बीसी के आसपास, मैं फिर से टाइमलाइन ड्रॉ करता हूं, पूरी पिक्चर हम टाइमलाइन से समझने वाले, आप भी मेरे साथ ड्रॉ करें प्लीज। यहाँ 2700 बीसी लिख दिया मैंने, यहाँ 1800 बीसी लिख देता हूं मैं, मतलब लगभग 900 साल बाद, 900 ईयर्स आफ्टर आपको देखने मिलेगा कि ये जो लोग हैं, ऐसा माना जाता है कि the people left the city, इस इलाके को छोड़ दिया 900 साल बाद। एक थ्योरी ये है। दूसरी थ्योरी, थ्योरी ये कहती है कि ये जो सील्स वगैरह हैं और ये वेट है, इनका उपयोग खत्म हो गया। कुछ ऐसा कहते हैं कि जो इंपोर्ट्स हैं जो आपके ओमान से और ईरान से हो रहे थे, ओमान और ईरान से जो आपके इंपोर्ट हो रहे थे वो खत्म हो गए, इंपोर्ट्स खत्म हो गए, तो ये पूरा जो सिस्टम है वो डिक्लाइन होने लगा। ऐसा भी माना जाता है कि जो मोहनजोदारो है उसमें आगे आने वाले समय में, जो आपको मैंने बताया गलियां बहुत साफ हैं, नालियां साफ हैं, एक समय आया कि उनकी गलियों में बहुत सारे कचड़े का ढेर लग जाता था। जो बिल्डिंगें बनाई जाती थी वो धीरे धीरे उनकी जो क्वालिटी ऑफ बिल्डिंग है, जैसे मैंने बताया था कि बहुत बढ़िया तरीके से बनाई जा रही, धीरे धीरे क्वालिटी कम होने लगी, लेस इंप्रेसिव क्वालिटी हो गई, थर्ड क्लास क्वालिटी हो गई, क्वालिटी में कॉम्प्रोमाइज होने लगा। फिर आप देखिए सेटलमेंट जो है, ये माना जाता है कि ईस्ट या साउथ में, मतलब जो आपके नॉर्थ वेस्ट एरिया में रह रहे थे लोगों ने ईस्ट में और साउथ में जाना शुरू कर दिया, ये भी एक थ्योरी है। साथ में ये कहते हैं कि ऐसा हुआ होगा, डिफॉरेस्टेशन हो गया होगा। अब डिफॉरेस्टेशन का वजह मैं बताता हूं, इनको चाहिए ब्रिक्स। ब्रिक्स आपको अगर बनानी उसके लिए आपको चाहिए क्लिन या भट्टा कहते हैं जिसको हम, भट्टे के लिए आपको चाहिए लकड़ी, लकड़ी चाहिए भट्टा जलाने के लिए, तो लकड़ी कहां से आएगी? फॉरेस्ट से। तो फॉरेस्ट को आप काटोगे तब लकड़ी आएगी। जब इनने फॉरेस्ट बहुत ज्यादा काटे तो हुआ डिफॉरेस्टेशन, डिफॉरेस्टेशन हुआ, डिफॉरेस्टेशन हुआ, नदी सूख गई, नदी सूखा, डिफॉरेस्टेशन हुआ, और ग्रेजिंग के लिए भी लैंड नहीं बचा। ये सारी चीजों की वजह से भी मानते हैं कि हो सकता है आपकी सिविलाइजेशन खत्म हो गई हो। फ्लडिंग कहते हैं एक रीजन है कि बाढ़ आई बहुत बड़ी, पूरी बाढ़ से पूरे जो शहर है वो पूरा शहर खत्म हो गया। एक और वजह यह भी मानी जाती है कि जो रूलर है, जो आपके जो राजा थे या फिर जो भी वहां पे रूल करते थे, अब ये नहीं पता है कि कौन रूल करता था, राजा रूल करते थे या फिर ट्रेडर्स रूल करते थे, ये आपको नहीं पता, क्योंकि जो उनकी स्क्रिप्ट है वो स्क्रिप्ट अभी तक डिसिफर नहीं की गई है। लेकिन जो ऐसा माना जाता है जो भी वहां के रूलर्स थे उनने जो अपना कंट्रोल था वो लूज कर दिया, उनके हाथ से जो कमान थी पूरी इस सिविलाइजेशन की या सिटी की वो छूट गई, जिसकी वजह से ये पूरी सिविलाइजेशन खत्म हो गई, डिक्लाइन हो गई। अब इससे बैकग्राउंड में एक और चर्चा आती है। मैंने हमेशा कोशिश की है कि आपको मैं इंडिया और वर्ल्ड दोनों को कंबाइन करके, दोनों को रिलेट करके बताने का प्रयास करूं। तो हम इजिप्ट में बात करते हैं। इजिप्ट में जो नील नदी है, जैसे मैंने सिविलाइजेशन में बात की, हम इंडिया में इंडस वैली की बात करते हैं, वहां पे Nile river is very important. तो 3000 बीसी के आसपास, फिर से मैं टाइमलाइन पे ड्रॉ कर देता हूं आपके लिए। ये देखिए 2020, यहाँ पे आपके ईसा मसीह का जन्म हुआ और यहाँ पे बात की जा रही है थ्री थाउज़ेंड बीसी के आसपास की। थ्री थाउज़ेंड बीसी मतलब, और यहाँ पे हम टू थाउज़ेंड सेवन हंड्रेड बीसी में हम बात कर रहे हैं आपके इंडस वैली सिविलाइजेशन की, और यहाँ पे ये बात कर रहे हैं आपके इजिप्शियन सिविलाइजेशन की। तो इजिप्शियन सिविलाइजेशन में ये माना जाता है कि काफी बड़े बड़े राजा यहाँ पे रूल करते थे, सोना चांदी ये तमाम चीजें वहां पे थी, जो आर्मीज दुनिया भर की फौजें उनको भेजा करती थी। इसके साथ एक और बात यह है कि इनने बहुत बड़े बड़े अपने लिए मकबरे बनाए, मकबरे या फिर टूम्स वो बनाए गए जिनको आप पिरामिड कहते हैं। और पिरामिड में जो राजा है उनको मम्मी बना के उनपे <clears throat> अलग अलग केमिकल्स और अलग अलग जो नेचुरल हर्ब्स हैं उसका एक लेप लगा के उनको मम्मी बना के इस तरीके से, ये देखिए ये <clears throat> इस तरीके से अंदर रख दिया जाता था। यहां तक क्लियर है? अब इनको जब मम्मी बनाया जाता था तो सिर्फ इनको ही नहीं रखा जाता था, इनके साथ सोना चांदी घोड़े हाथी ये तमाम चीजें रख दी जाती थी ताकि जो किंग है उनके लिए फ्यूचर में वो चीज यूज हो पाए और आफ्टर लाइफ में वो इस चीज को यूज कर पाए। अब देखिए हमेशा की तरह इस चैप्टर से हमें क्या टेक अवे मिला, जरा इसकी बात कर लेते हैं, बताइए मुझे।